इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच चार मैचों की टेस्ट श्रृंखला यहाँ पर खेली जाने वाली है। इंपॉर्टेंट यह है कि यह श्रृंखला इंडिया में होने वाली है और यहाँ पर जो मैच होगा, इसका मतलब है कि इंडिया का दबदबा यहाँ पर कायम रहेगा। 57 परसेंट यहाँ पर चांस है कि इंडिया इस मैच को जीतेगी और 16 परसेंट चांस है कि ऑस्ट्रेलिया और 27 परसेंट चांस है कि मैच ड्रॉ हो सकता है। लेकिन यहाँ पर इंडिया यहाँ पर बेहतरीन Team नजर आ रही है, ऑस्ट्रेलिया भी कम नहीं है क्योंकि ऑस्ट्रेलिया भी टेस्ट के अंदर बेहतरीन Team यहाँ पर देखने को मिली है। इंडिया के नागपुर स्टेडियम में यह मैच होगा जो कि वीसी स्टेडियम होगा। पिच रिपोर्ट, प्रत्येक खिलाड़ी का Analysis और Prediction हम आपको बताने वाले हैं। इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए ताकि आप एक बेहतरीन Dream11 team यहाँ पर बना सके और ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग आपको यहाँ पर हो सके। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं पिच रिपोर्ट की कि यहाँ का पिच कैसा रहने वाला है। तो यहाँ का जो पिच है जो वीसी स्टेडियम है, नागपुर महाराष्ट्र के अंदर स्टेट स्थित है। यहाँ पर rohit sharma कैप्टन और कुमिश ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन है। तेज गेंदबाजों को सपोर्ट यहाँ पर करता है ये पिच, क्योंकि यहाँ पर जो है गेंद फास्ट जाती है। फास्ट बॉलर यहाँ पर वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको फास्ट बॉलर के अनुकूल यहाँ पर पिच जो है देखने को मिली है। लेकिन यहाँ पर छः साल हो गए हैं टेस्ट मैच किसी भी कोई भी टेस्ट मैच खेले हुए। 2017 के अंदर लास्ट टेस्ट मैच खेला गया था, उस टेस्ट मैच के अंदर यहाँ पर पिच कुछ अलग देखने को मिली थी। यहाँ पर स्पिन का दबदबा देखने को मिला था इस पिच के अंदर, क्योंकि यहाँ पर इंडिया और श्रीलंका के बीच ये मैच हुआ था जो कि तेरह विकेट यहाँ पर केवल स्पिन बॉलरों ने ही चटकाए। आर अश्विन की बात करें तो यहाँ पर आठ विकेट और रविंद्र जडेजा की बात करें तो यहाँ पर पाँच विकेट चटकाए थे। ऑस्ट्रेलिया की Team अश्विन और जडेजा से यहाँ पर पहले ही घात खा रही है क्योंकि यहाँ पर डर लग रहा है ऑस्ट्रेलिया Team को कि अश्विन और यहाँ पर जडेजा यहाँ पर जो है बेहतरीन बॉलिंग कर सकते हैं। पहली पारी यहाँ पर जो है इंडिया एक पारी और दो सौ उनचालीस रनों से यहाँ पर इस मैच को जीती थी, जो कि एक बेहतरीन मैच हुआ था। यहाँ पर इस स्टेडियम में कुल पाँच टेस्ट मैच अभी तक खेले गए हैं, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाले ने दो और फर्स्ट बॉलिंग करने वाली ने भी यहाँ पर दो मैच जीते, एक मैच ड्रॉ रहा था यहाँ पर। यहाँ पर एवरेज स्कोर की बात करें तो पहली पारी का एवरेज स्कोर यहाँ पर 345 के आसपास है, सेकंड पारी का 418 और थर्ड पारी की बात करें तो दो सौ इकसठ रन और फोर्थ पारी की 209 रन के आसपास का है। जैसे जैसे यहाँ पर पारी आगे बढ़ेगी यहाँ पर स्कोर भी कम होता चला जाएगा। यहाँ पर जो हाई स्कोर की बात करें तो इंडिया का ही है जो कि 410 रन बनाए थे श्रीलंका के खिलाफ, और लो स्कोर की बात करें तो वो भी यहाँ पर श्रीलंका का है, एक सौ छियासठ रन श्रीलंका ने बनाए थे इंडिया के खिलाफ। तो यहाँ पर इंडिया का दबदबा इस स्टेडियम में रहा है हमेशा से। तो यहाँ पर पिच रिपोर्ट के बाद हम बात करने वाले हैं प्लेयर केरी को आप ले लीजिए, ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बेहतरीन कर सकते हैं। भारत की तरफ से यहाँ पर कोई भी टेस्ट प्लेयर नजर नहीं आ रहा है। भरत यहाँ पर खेल सकते हैं, ईशान किशन को ड्रॉप किया जा सकता है, लेकिन भरत भी टेस्ट यहाँ पर भरोसे के काबिल नहीं है क्योंकि इतने मैच नहीं खेले अभी तक। स्मिथ को आपको लेना होगा। विराट कोहली वार्नर, rohit sharma और चेतेश्वर पुजारा। आपके लिए ये पाँच बैट्समैन वेरी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। केएल राहुल को आप ले सकते हैं, केएल राहुल भी अच्छा खेलते हैं, लेकिन फिलहाल हम यहाँ पर एम एस गिल, शुभमन गिल को भी आप ले सकते हैं, लेकिन टेस्ट प्लेयर नहीं है शुभमन गिल, यहाँ पर टी ट्वेंटी प्लेयर है। तो यहाँ पर फिलहाल ऑलराउंडर पर बात करते हैं, रविंद्र जडेजा, आर अश्विन को आपको लेना होगा। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से यदि आप ऑलराउंडर लेना चाहते हैं तो फिलहाल आप ड्रॉप कर दीजिए, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की तरफ से इतना अच्छा ऑलराउंडर नहीं है। कुमिश को आप ले लीजिए, यहाँ पर कुमिश आपके लिए बेहतर कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं एम सिराज, भारत की तरफ से यदि आप कोई बॉलर लेना चाहते हैं तो एम सिराज को ले सकते हैं या उमेश यादव, दोनों में से एक को। फिलहाल एम सिराज पर हम दाव लगाते हैं। तो इंडिया की तरफ से आपके पास छः प्लेयर हो सके और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से चार ही प्लेयर अभी। हजरत वुड को आप ले लीजिए क्योंकि ये आपके लिए बेहतर कर सकते हैं। इंडिया की तरफ से तीन बॉलर, ऑलराउंडर हमने दो यहाँ पर इंडिया की तरफ से सेलेक्ट किए थे जो कि एक बेहतरीन फॉर्म दिखा सकते हैं। यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए आपको रविंद्र जडेजा ही आपके लिए बेस्ट रह सकते हैं कैप्टनशिप के लिए, जो कि इंडिया की तरफ से। और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कोई बात करें तो हम वार्नर अच्छा कर सकते हैं, चेतेश्वर पुजारा इंडिया की तरफ से बेहतरीन कर सकते हैं, लेकिन डेविड वार्नर पर हम दाव लगा सकते हैं क्योंकि डेविड वार्नर एक बेहतरीन बल्लेबाज है और अच्छी बल्लेबाजी टेस्ट के अंदर कर सकते हैं। डेविड वार्नर भारत के लिए मुश्किल खड़ी कर सकते हैं। तो ये Team हमने फाइनली सेलेक्ट की जिसमें एक विकेट कीपर, पाँच बैट्समैन, दो ऑलराउंडर और तीन बॉलर सेलेक्ट किए, जो कि एक बेहतरीन Team है। लाइनअप आने के बाद कौन अंदर होता है कौन बाहर, उस हिसाब से फिर से हम यहाँ पर एक Team सेलेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।